जोति शास्त्रों के अनुसार शनी देव को नियायका देवता माना जाता है। शास्त्रों के मताबिक शनी देव व्यक्ति को उसके कर्मों के हिसाब से फल देते हैं। यदि किसी व्यक्ति की कुण्डली में शनी की प्रतिकूल द्रिष्टी पड़ रही है तो व्यक्ति को जीवन में बहुत सी परिशानियों का सामना गड़ना पड़ता है जोति शास्त्र में शनी के दोश को कम करने के लिए बहुत से उपाई बताए गए है जोति शास्त्र के पीपल के पेड के उपाए करने से शरी दोष समाप्त होता है। हिंदु धर्म में पीपल के पेड का विशेश महत्व है। सास्त्रों के अनुसार पीपल के पेड में तिरिदेव का वास होता है। पीपल के पेड की पूजा करने से जीवन की परिशानियां हल होती है। आज के इस लेख में हम आपको पीपल के पेड़ के कुछ ऐसे अचू को पाए बताएंगे जिनसे शनी दोष दूर होगा और जीवन में सुख सम्रिद्धी होगी शनिवार के दिन पीपल के पेड़ को दोनों हातों से इसपर्ष करके साथ परिक्रमा करें परिक्रमा करते समय ओम शन शनिचराय नमहा का चाप करें ऐसा करने से शनी की साड़े साती और शनी के ढहिया अन्य दोष समाप्त हो जाते हैं शनी देव को नेमित रूप से शपर्ष करने से जीवन की सभी परिशानियां दूर होती है और घर में लक्षमी का वास होता है अगर आपके कारें ब फिरपा से आपके जीवन में सभी बाधाई दूर होंगी और आपको सफलता मिलेगी शनिवार के दिन पीपल के पेड़ पर जल चड़ाना चाहिए और शर्सों के तेल का दीपक जलाना चाहिए ऐसा करने से शनी की दसा समाप्त होती है और घर में सुख सम्रिद्धी बनी र करने से व्यपार में सफलता मिलती है और आर्थिक स्थिति मजबूत होती है जदि आपको जीवन में खराब समय का सामना करना पड़ रहा हो तो शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे शिवलिंग रखकर उसकी पूजा अवश्य करें